राहुल जी, आपको lalu prasad yadav जी का श्राप लगा है।
कांग्रेस नेता राहुल गांधी की संसद की सदस्यता रद्द होने के बाद लगातार राजनीति जारी है, बयानबाजी हो रही है। लेकिन बड़ी बात यह है कि यहां राहुल के साथ कई विपक्षी पार्टी भी साथ खड़ी नजर आ रही हैं और अपने-अपने तरीके से विरोध दर्ज करा रही हैं। तो वहीं राहुल का कहना है कि वो देश के लिए कभी लड़ना नहीं छोड़ेंगे, सवाल पूछना कभी बंद नहीं करेंगे। ऐसे में केंद्रीय मंत्री giriraj singh ने राहुल को लेकर बड़ा बयान दिया है और कहा है कि राहुल को 10 साल पहले दिया गया lalu prasad yadav का श्राप लगा है और इसी का नतीजा वो आज भुगत रहे हैं। आखिर गिरिराज ने राहुल को लेकर ऐसा बयान क्यों दिया? क्या था वो मुद्दा जिसे लेकर अब गिरिराज ने राहुल को लालू के श्राप लगने की बात कही है? बात करेंगे इस रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूं कीर्ति और आप देख रहे हैं News Tak. दरअसल गिरिराज ने राहुल गांधी की सदस्यता जाने की बात को लालू के चारा घोटाले से जोड़ी है और कहा है कि लालू यादव ने उस समय राहुल गांधी को श्राप दिया था और आज इसी का फल उन्हें मिला है। सुनिए गिरिराज का ये पूरा बयान।
राहुल जी, आपको lalu prasad yadav जी का श्राप लगा है। पूछिएगा कि श्राप कैसे लगा? 2013 में, शायद 2013 ही था कि लालू जी को उनके साथ चारा घोटाला में लगभग जजमेंट आया था। उसी समय उनकी सदस्यता जाने वाली थी। ये अध्यादेश लाया गया था जो मीडिया के सामने में आया है, और उस अध्यादेश आया था कि जब समय अवधि तब अपील आप कर सकते हैं, लेकिन ये तो अध्यादेश को ही फाड़ दिया। और उसी समय ल, ल, किसी ने कहा मुझे कि लालू जी ने उसी समय श्राप दिया था कि तुम मेरे साथ किए हो, तुम भी कभी भुगतोगे।
बता दें कि जिस अध्यादेश को उस वक्त राहुल ने फाड़ा था, उसके मुताबिक अगर सांसदों या विधायकों को किसी मामले में 2 साल से ज्यादा की सजा होती है तो उनकी संसद और विधानसभा से सदस्यता रद्द हो जाएगी। इतना ही नहीं, सजा की अवधि पूरी करने के बाद 6 साल तक चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। लेकिन उस वक्त राहुल ने उस अध्यादेश को नॉनसेंस बताते हुए फाड़ दिया था। सुनिए राहुल ने 2013 में इस मुद्दे पर क्या बयान दिया था।
My opinion on the ordinance is that it should be torn up and thrown away. Okay.
The arguments that are being made, and I've heard the arguments in my organization, the argument that is being made is that we need to do this internally. I'm telling you what is happening internally. We need to do this because of political considerations. Everybody does this. The Congress party does this, the BJP does this, the Janata Dal does this, the Samajwadi does this, everybody does this. And there's a time to stop this nonsense.
दरअसल यूपीए की मनमोहन सरकार पर उस वक्त आरोप लग रहे थे कि वो भ्रष्टाचारियों को बढ़ावा देना चाह रही है, इसीलिए इस अध्यादेश को लाया गया था। उस दौरान आरजेडी प्रमुख lalu prasad yadav पर भी चारा घोटाले को लेकर अयोग्यता की तलवार लटक रही थी। अब इसी बात का उदाहरण देते हुए गिरिराज ने राहुल पर तंज कसा है। इस मामले में एक्सपर्ट्स का कहना है कि 2013 में अगर वो bill राहुल ने ना फाड़ा होता तो राहुल की संसद की सदस्यता पर खतरा नहीं मंडराता। राहुल को लेकर इस पूरे मामले की बात करें तो बता दें कि गुजरात के सूरत की एक अदालत ने rahul gandhi को दोषी करार देते हुए 2 साल की सजा सुनाई। modi सरनेम मानहानि के मामले में ये सजा सुनाई गई। हालाँकि इस मामले में rahul gandhi को फौरन जमानत भी मिल गई और सजा मिलने के महज 24 घंटे के भीतर ही keral के wayanad से सांसद rahul gandhi की संसद से सदस्यता भी रद्द कर दी गई। लोकसभा सचिवालय की ओर से जारी नोटिफिकेशन में कहा गया कि उन्हें संविधान के अनुच्छेद 102(1 और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 धारा 8 के तहत अयोग्य घोषित किया गया है। rahul gandhi की सांसदी रद्द होने पर सियासत लगातार जारी है, जहां एक तरफ विपक्ष सरकार पर तानाशाही और आने वाले चुनाव में हार की घबराहट और बौखलाहट की बात को लेकर इल्जाम लगा रही है, तो वहीं bjp इसे राहुल के कर्मों का फल बता रही है। वैसे जनता भी इतनी समझदार है कि इसका फैसला कर सके कि राहुल को लेकर ये फैसला क्यों किया गया है। वैसे आपकी इस मामले पर क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी देश और विदेश से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए देखते रहिए News Tak.